हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए ब्रिज कोर्स लेके आए हैं और ये ब्रिज कोर्स कक्षा नौवीं के लिए है और विषय क्या है? विषय हिंदी। और किस सत्र के लिए? सत्र 2024-25 के लिए। और ये आपकी विद्यार्थी कार्य पुस्तिका है जिस पे आपको कार्य करना है, ये जो आपको स्कूल से प्राप्त होंगी। इसके पहले के वीडियो में हमने आपको पार्ट एक, पार्ट दो, पार्ट तीन बता चुके हैं। पार्ट एक में सूरज का ब्याह, पार्ट दो में मेज़बान और पार्ट तीन में अंतरिक्ष की सैर। आज इस वीडियो के माध्यम से आपको एक दिन भुज का, एक दिन भुज का ये क्या है, एक डायरी है, इससे संबंधित जो आपके कार्यपत्रक हैं वह कार्यपत्रक बताएंगे। और जो आपकी ये डायरी एक दिन भुज का, इसका कौशल क्या है? अपनी भाषाई परिवेश के प्रति सजग और संवेदनशील होना। तो चलिए देखते हैं पार्ट चार डायरी एक दिन भुज की। तो इसमें क्या दिया है, सात तीन दो हज़ार अठारह, ये तारीख सात तीन दो हज़ार अठारह की बात है। उसमें जो डायरी में लेखक अपने बारे में लिख रहा है, जो उसने यात्रा की थी उसमें एक दिन, तो वह वह रेलगाड़ी की यात्रा आखिरकार बहुत सारी गड़बड़ियों के बाद बैठ ही गया मैं। वह रेलगाड़ी की यात्रा आखिरकार बहुत सारी गड़बड़ियों, बहुत सारी गड़बड़ियों के बाद बैठ ही गया मैं अपने साथियों के साथ। मैं खुद को ही तसल्ली दे रहा हूँ कि बैठ गया तो पहुँच ही जाऊँगा बाईस या चौबीस घंटे में। कहाँ पहुँच जाएगा? भुज, गुजरात। अब पलके भारी मेरी डायरी शुभरात्रि। और पलके भारी यानी कि अब नींद आ रही है, वो किससे कह रहा है? डायरी से, शुभरात्रि डायरी। फिर आठ तीन दो हज़ार अठारह, आज दिन के, आज के दिन चौबीस घंटे में मानो हमने अड़तालीस घंटे जिए हैं। जिस आयोजन के लिए यहाँ आए थे उसकी तैयारी करने में अल सुबह से हम सारे लग गए थे। आयोजन के अंतर्गत सीमा सुरक्षा बल के जवानों के साथ रन फॉर यूनिटी मैराथन दौड़ करना था। यह दौड़ तीन किलोमीटर लंबी थी। इसका उद्देश्य समाज और सेना के बीच सामंजस्य स्थापित करना था, जिसका सबने मिलकर प्रण भी लिया। यहाँ प्रत्येक हिंदुस्तानी के रग रग में जोश और जज्बा झलक रहा था। वाह, क्या अद्भुत अनुभव हुआ मुझे आज। जवानों का यह अनुशासित जीवन जो उनकी दिनचर्या की हर गतिविधि में झलकता है, मेरे लिए एक अलग ही अनुभव रहा। अद्भुत, मैं अपने कलम से बयां नहीं कर सकता। वो सफ़ेद नमक से भरी चादर, रेगिस्तान के मनोरम दृश्य, उनका तो कोई जवाब नहीं। दूर दूर तक धूसर झाड़ झंझाड़, नागफनी के पौधे। जीवन बहुत कठिन पर मधुर है यहाँ। एक शहर के निवासी को चूल्हे की रोटियां मिले और घड़ा भरकर लस्सी, और क्या चाहिए। डायरी, थका हुआ हूँ, अब बातें नहीं कर सकता, कल तक के लिए विदा। तो इस प्रकार से एक दिन भुज की एक डायरी थी, उसमें एक लेख लिखा गया है, उस लेख को पढ़ना है आपको और उस लेख से संबंधित जो आपको कार्यपत्रक दिए उन्हें पूर्ण करना है। चलिए कार्यपत्रक एक देखते हैं। कार्यपत्रक एक का पहला प्रश्न क्या कह रहा है, श्रुत लेख इसकी क्या है इसमें? श्रुत लेख, शिक्षक द्वारा बोले गए शब्दों को लिखिए। यहाँ पे शिक्षक शब्द बोलेंगे और आपको लिखना है। जैसे शिक्षक आपसे कोई भी शब्द बोल सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ बताया तसल्ली, अल सुबह, सामंजस्य, अनुशासित, मनोरम, रेलगाड़ी, आखिरकार, आयोजन, गड़बड़ियों, गुजरात, मैराथन, सामंजस्य, हिंदुस्तानी, सफ़ेद, नमक, लस्सी, कठिन आदि। ये क्या है? शिक्षक द्वारा बोले गए शब्द हैं जो आपको लिखना है किस रूप में? श्रुतलेख के रूप में। शिक्षक आपको श्रुतलेख बोलेगा और आपको लिखना है। तो आपका कार्यपत्रक एक का पहला प्रश्न कंप्लीट हुआ। इसके बाद दूसरा प्रश्न क्या कह रहा है? दिए गए चिन्हों का प्रयोग कर वाक्य लिखिए। आपको जो चिन्ह दिए गए हैं इन चिन्हों का प्रयोग कर आपको क्या करना है? वाक्य लिखना है। सबसे पहले तो ये चिन्ह कौन से हैं? ये आपका प्रश्नवाचक चिन्ह है, ये क्या है? पूर्ण विराम है, ये आपका विस्मयबोधक चिन्ह है और ये अल्पविराम है। तो ये चिन्हों को आपको, इन चिन्हों को लगाते हुए क्या बनाना है? वाक्य बनाना है। तो वाक्य क्या है? हमने जैसे यहाँ बना के बताया, वह कहाँ जा रहा है, क्या वह पुस्तक पढ़ता है, और लास्ट में प्रश्नवाचक चिन्ह। और पूर्ण विराम में राम आम खाता है, राम आम खाता है, इसमें आप क्या लगा दिए? पूर्ण विराम लगा दिए। विशेष उद्देश्य से संबंधित संस्था, पूर्ण विराम लगाए। तो पूर्ण विराम कहाँ लगता है वह बताना है। वह फिर क्या लगा दी? विस्मयबोधक चिन्ह। क्या अद्भुत अनुभव हुआ मुझे आज। फिर यहाँ पे मेरी डायरी शुभ रात्रि, मेरी डायरी के बाद अल्पविराम लगाए और शुभ रात्रि लिख दी। तो इस प्रकार से हमने ये वाक्य आपको लिख के बता दिए। यहाँ पे आपका जो कार्यपत्रक एक का प्रश्न नंबर दो कंप्लीट होता है। इसके बाद कार्यपत्रक तीन, कार्य सॉरी कार्यपत्रक दो, कार्यपत्रक दो में क्या दिया है? नीचे दिए गए कथनों को किसने कहा, क्यों कहा, किससे कहा और कब कहा। यहाँ पे आपका जो प्रश्न है प्रश्न नंबर एक, इसमें नीचे दिए गए कथन, ये कथन दिए गए हैं, क नंबर, ख नंबर और ग नंबर, ये कथन दिए गए हैं को किसने कहा, क्यों कहा, किससे कहा और कब कहा, ये लिखना है। जैसे क नंबर में क्या है, यह अनुशासित जीवन को, यह अनुशासित जीवन जो उनकी दिनचर्या को हर गतिविधि में झलकता है, उनकी दिनचर्या की हर गतिविधि में झलकता है। क्यों कहा? लेखक ने सीमा सुरक्षा बल के जवानों का अनुशासन देखकर कहा। किससे कहा? लेखक ने अपनी डायरी से कहा। फिर ख नंबर का क्या कह रहा है इसमें, चूल्हे की रोटियां मिले और घड़ा भर लस्सी और क्या चाहिए। क्यों कहा? क्योंकि लेखक को ये पसंद थी। क्या? चूल्हे की रोटियां और घड़ा भर लस्सी। किसने कहा? लेखक ने कहा। फिर ग नंबर, डायरी थका हुआ हूँ, अब बातें नहीं कर सकता, शुभ रात्रि। क्यों कहा? क्योंकि लेखक को नींद आ रही थी। कब कहा? रात में, रात को, जब लेखक को नींद आ रही थी। तो इस प्रकार से आपका जो कार्यपत्रक एक का पहला प्रश्न कंप्लीट होता है। चलिए आगे देखते हैं कार्यपत्रक तीन। कार्यपत्रक तीन में क्या कहा है? दिए गए चित्रों के आधार पर अपने शब्दों में अनुच्छेद लिखिए। ये चित्र देखना है और अपने शब्दों में अनुच्छेद लिखना है। तो देखिए ये चित्र देखने से आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे पेड़ पौधे दिखाई दे रहे हैं, इसके बारे में आपको लिखना है। इसका अनुच्छेद क्या होगा? इस चित्र में हमें पेड़ पौधे दिखाई दे रहे हैं। ये चित्र दिख रहा है, इसमें हमें क्या दिखाई दे रहा है? पेड़ पौधे दिखाई दे रहे हैं।
पेड़ पौधे हमें हरियाली देते हैं और ये जो पेड़ पौधे हमें क्या देते हैं? हरियाली। इन पेड़ पौधों से हमें ऑक्सीजन गैस प्राप्त होती है। ये जो हरे भरे पेड़ पौधे हैं इनसे हमें क्या प्राप्त होती है? ऑक्सीजन प्राप्त होती है। पेड़ पौधों से ही जीवन संभव है। पेड़ पौधों से हमें इमारती लकड़ी प्राप्त होती है। इस प्रकार से आप ये चित्र देख के अनुच्छेद लिखेंगे, फिर उसके बाद ये वाला चित्र देखेंगे और इस चित्र को देखकर अपने आधार पर अनुच्छेद लिख सकते हैं। आप इस चित्र को देखने से आपको एक क्या दिख रहा है? पृथ्वी दिख रही है, संसार दिख रहा है। ये पृथ्वी है तो इसके बारे में लिख दीजिए। इस चित्र में हमें पृथ्वी दिखाई दे रही है जिसका आकार गोल है। पृथ्वी को सुरक्षित रखना बहुत ही आवश्यक है। पृथ्वी की सुरक्षा के लिए हमें पेड़ पौधे लगाना चाहिए। इस प्रकार से ये आपके जो दो चित्र थे उनके अनुच्छेद लिखने के लिए कहा, तो हमने यहाँ पे दोनों चित्र के अनुच्छेद आपको लिख के बता दिए। आप अपने आधार पर भी अनुच्छेद लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट कार्यपत्रक है आपका कार्यपत्रक चार। क्या कह रहा है? दिए गए शब्दों के अर्थ लिखकर वाक्य बनाइए। ये शब्द दिए हैं, इन शब्दों को लिख, लिखना है और इनके अर्थ, इन शब्दों के अर्थ लिखना है और इनके बारे में वाक्य बनाना है। जैसे तसल्ली मीन्स क्या होता है? दिलासा। तसल्ली मीन्स दिलासा। और इसका वाक्य क्या बनेगा? मैं अपने दोस्त को तसल्ली दे रहा हूँ। अल सुबह मीन्स होता है सुबह सवेरे, प्रातःकाल, तड़के, अल सुबह का अर्थ हुआ। मेरा दोस्त अल सुबह घर आया था। फिर सामंजस्य मीन्स क्या होता है? संगत, मेल, एक रास्ता। ये क्या होता है? सामंजस्य मीन्स समाज व देश के बीच सामंजस्य आवश्यक है। फिर है अनुशासित। अनुशासित होता है आज्ञा पालन या नियम, आदेश का पालन। ये क्या हो गया? अनुशासित का अर्थ। और इसमें आप इसका वाक्य क्या बनाएंगे? स्कूल में बच्चे अनुशासित होते हैं। मनोरम मीन्स होता है सुंदर, मनोहर। और इसका वाक्य क्या बनाएंगे? लेखक ने राजस्थान में मनोरम दृश्य देखे। धूसर, धूसर मीन्स क्या होता है? मटमैला, ये चट्टानें धूसर हैं। फिर झाड़ झंखाड़ मीन्स होता है झाड़ियाँ, कांटेदार जो झाड़ियाँ होती है उसे क्या कहते हैं? झाड़ झंखाड़। तो इस, इसके बारे में वाक्य क्या बनेगा? धूसर झाड़ झंखाड़ नागफनी के पौधे। तो इस प्रकार से आपका जो कार्यपत्रक चार था कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका कार्यपत्रक पाँच। कार्यपत्रक पाँच में क्या दिया है? रेलगाड़ी, बस, बैलगाड़ी, साइकिल, मोटरसाइकिल में से जिस पर आपने यात्रा की हो उस यात्रा का विवरण अपने शब्दों में लिखिए। देखिए बच्चों, इसमें क्या कहा है? रेलगाड़ी, बस, बैलगाड़ी, साइकिल, मोटरसाइकिल, आपने जिस पे भी यात्रा किया है तो उस यात्रा का वर्णन अपने शब्दों में लिखना है। जैसे मैंने यहाँ पे रेलगाड़ी में यात्रा किया हूँ तो रेलगाड़ी के बारे में यहाँ बताया, मैंने अपने शब्दों में लिख के बताया हूँ, आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं। चलिए, गर्मी की छुट्टी थी, मेरे भाई ने मुझे कलकत्ता आने के लिए आमंत्रित किया। क्या हुआ बच्चों इसमें? गर्मी की छुट्टी सभी को लगती है और गर्मी की छुट्टी थी, मेरे भाई ने मुझे कलकत्ता आने के लिए क्या किया? आमंत्रित किया, यानी बुलाया। मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई और मुझे क्या हुई? प्रसन्नता हुई। वाह, बहुत दिनों के बाद मैं पटना से बाहर जा रहा हूँ, यानी वहाँ बहुत दिनों बाद मैं अपने घर से बाहर जा रहा हूँ। प्रातःकाल का समय था, सुबह का समय था। मैंने एक टिकट खरीदा और तूफान एक्सप्रेस के एक दूसरे डिब्बे में प्रवेश कर गया। क्या हुआ? मैं रेलवे स्टेशन गया, रेलवे स्टेशन से एक टिकट खरीदा और जो ट्रेन थी, कौन सी ट्रेन? तूफान एक्सप्रेस ट्रेन के एक दूसरे डिब्बे में प्रवेश कर गया।
मैं खिड़की की ओर की सीट पर बैठ गया और मैं कहा जो तूफान एक्सप्रेस ट्रेन थी उसके डिब्बे में प्रवेश किया और खिड़की के साइड जाके बैठ गया। चाली चा, गाड़ी चालू थी हो गई, गाड़ी क्या हो गई, चालू हो गई और शीघ्र ही वह तेज हो गई और सुबह बहुत दुर्ग तेज, दुर्ग वेग बहुत तेज गति से जाने लगी। छोटे छोटे स्टेशनों को पर बिना रुके ही वह बढ़ती गई गई। मेरे डिब्बे में अधिक यात्री नहीं थे। इस प्रकार 24 घंटे की यात्रा करने के बाद मैं कलकत्ता पहुंच गया। मुझे ट्रेन की यात्रा सुखद लगी। इस प्रकार से आप रेलगाड़ी के बारे में लिख सकते हैं, बस के बारे में, बैलगाड़ी के बारे में, साइकिल के बारे में, मोटरसाइकिल के बारे में। तो जो आपकी यात्रा रहेगी, जिससे भी आपने यात्रा की, उसका यात्रा का विवरण आपको यहाँ पे लिखना है। आपका कार्यपत्रक पाँच कंप्लीट होता है। इस कार्यपत्रक पाँच के साथ ही आपका पार्ट चार एक दिन भुज का, उसके जो कार्यपत्रक एक से पाँच तक कार्यपत्रक थे वह आपको बताइए। ये आपको समझ आए हों तो आप हमारे चैनल ideal Dev Classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और इस वीडियो को अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।